हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो मैं चैनल इस्टुरेंट्स की डिमांड पर ही आज ये टॉपिक प्यार के आगया है आपके लिए वीडियो बनाएगे ये जो की बीटीसी के थर्ड सेम और बीएट सेकिंड येर के करिकुलम का है तो बीटीसी के जो एक्जाम होने वाले हैं भी उन्हीं स्टुरेंट्स ने डिमांड की थी कि मेंटल रिटायर चिल्डर पर एक वीडियो डाल दीजिए तो उसी के रिगार्ड ही आज हम डिसक्स करेंगे कि मेंटल रिटायर चिल्डर क्या होते हैं तो ये जो आहम वीडियो बनाने जा रहे हैं, इस वीडियो में आप जा लोगे कि मेंटर रिटार्चिरन क्या हैं, इनकी क्या कराक्टरिस्टिक्स हैं और इन बच्चों का आइडेंटिफिकेशन कैसे किया जाता है और क्या रीजन होते हैं ऐसे बच्चों के लिए उनके क्या समस्याएं होती है और उनके शेक्षिट कारेकर्म क्या क्या हो सकते है तो इसमें हम आज ये जानेंगे तो चलिए डिस्कस करते हैं कि मानसिक मंदित बच्चे क्या होते हैं जैसे कि आपको नाम से समझा रहा है मानसिक मंदित मानसिक रूप से मंध होना जो कि ओसत से कम मानसिक योगता वाले होते हैं यानि कि बिलो एवरेस मेंटल एबिलेटी वाले बच्चे होते हैं और ये जो बच्चे होते हैं इनके मानसिक योगताओं और शमताओं की कारेशक्ति में बेवस होते हैं तर्मन और क्रो एंड क्रो ने ऐसे बच्चों को जिनकी 70 से कम जो है बुद्धी लबदी होती है ऐसे बच्चों को उन्होंने मन्द बुद्धी वाला बच्चा या मेंटल ड्राइचिनन माना है इसकी रणने इनको मंदिता, अल्प बुद्धी, मंद बुद्धी और मूर कहा है मांसिक गुरूप से जो मंदित बच्चे होते हैं उनके लिए अल्प बुद्धी मता, फिबल माइडनेस, मांसिक दुरबलता, मेंटल डेफिशेंसी और मांसिक निम्न सामानेता, मेंटल सबनॉर्मल्मल्टी ज़रे शब्द का प्रियोग किया जाता है तो यहाँ पर कहने का मतलब यह कि जो इस तरह के बच्चे होते हैं वो ओसत से कम मांसिक योगेता होती है उनकी जो ओसत में बच्चे आते हैं वो 90 से लेकर 110 तक जिनकी बुद्धी लब्दी होती है वो बच्चे आते हैं तो इसका मतलब जो इससे कम वाले हैं वो सब बच्च और mentor retired या mid mentor subnormal कहा जाता है तो आपका ये very short question पुछा जा सकता है कि 70 से 85 वुद्धी लबदी वाले बच्चों को क्या खा जाता है तो आपको ये word ध्यान रखने है ये objective question भी आ सकता है one word भी पुछा जा सकता है आपसे कि अब ध्यान रखना है कि कौन-कौन से बच्चे 70 से 85 मे mentor subnormal इसके बाद आपका है 25 से 50 बुद्धी लबदी वाले बच्चे उनको idiot, custodial, severe mentor subnormal कहा जाता है अब इसके बाद जो आपके 0 से 25 बुद्धी लबदी वाले बच्चे होते हैं उनको profound mentor subnormal कहा जाता है तो आपको ध्यान रखना है 70 से 75 बुद्धी लबदी वाले बच्चों क्या गहा जाता है पच्चिस से पचास वाले को और जीरो से पच्चिस बुद्धि लवदि वाले को क्या गहा जाता है तो अब देख लेते हैं कि इसकी करक्टरिस्टिक्स क्या हैं मांसिख मंदित जो बालक होते हैं उनकी जो इस क्रो एंड क्रो के अनुसार विशेश्चता ह आपका कोश्वस पुशन माश्मी मंदी बच्चों जो एसे बच्च्च होते हैं वह दूसरों कु मित बनाने की इनकी इनकी बहुत हाईली इनकी डिजायर होती है लेकिन जो दूसरे बच्चे होते हैं, दूसरे बच्चे उनको as a friend accept नहीं करते हैं, उनकी इच्छा कम होती है तो इस तरह से ना तुनका समायोज समायोजन हो पाता है, ना ही विड्याले में समायोजन होता है ये तो थी क्रोएं क्रोएं के अंसार, अब इसके दर ने जो विशेशता हैं इसके दर ने कहा कि जो सीख्यूरी बाते हैं, जो उनको सिखाई जाती हैं, वो new situation में प्रयोग नहीं कर पाते हैं मतलब इनके पास application level कम होता है, उसके बाद विक्ति और घटनाओं के प्रति ठोस और विशेश प्रतिकिने हैं, मतलब ये flexible नहीं होते हैं, जो एक बार situation इनके सामने बन जाती है, वो उसी के लिए प्रतिबद रहते हैं कि हाँ यही सही है बस, मानेताओं के समन्द में अटल करते हैं, कोई भी ये बात है, तो उन्हें मतलब situation को दोशी ठहराएंगे, मतलब जैसे example ले सकते हैं, कि ये उनको ये लग रहा है कि भई पैसे चुराना तो गलत बात है, लेकिन ये उनको खाने की चीज मिल रही है, कोई ऐसी अच्छी चीज मिल रहे हैं, कुछ ऐसा मिल र कि किसी भी बात के निर्णे करने में परिसितियों की अभेल ना करते हैं, उसके बाद है कर्म और कान के समद्ध में उट पटांग धारना हैं, मालने जो बीमार हैं, बीमारी के लिए वो दोशारोपन नहीं थर्मामेटर को, तो इस तरह से कर्म और कान के समद्ध में उट प की ये आवेश में आ कर कभी भी किसी भी तरह का वहवार करते हैं अब देखते हैं कि इनकी पहचान हम किस तरह से कर सकते हैं कि कौन सा बच्चा जो है मानसिक मन्दित बच्चा कहलाएगा सबसे पहले होता है हमारे इंटेलिजन्स टेस्ट गुद्धी परिक्शन गुद्धी का IQ level चेक करते हैं यदि जिस बच्चे का IQ level 90 से बम आता है जैसे की टर्मन ने 70 बताया है क्रोण ने 70 बताया इस तरह का आता है तो इसका मतलब बच्चा मानसिक मंदित बच्चा है उसके बाद है उपलबदी परेक्शन अचीवमेंट टेस्ट तो ऐसे बच्चों को अचीवम करता है तो परिवार में जो मां होती है माता-पिता होते हैं उनको अपने बच्चे के समद में पूरी जानकारी होती है यदि उन्हें एहसास होता है कि उनका बच्चा कुछ उन्हें का IQ level कम लग रहा है तो वे डॉक्टर से परामश्ट उनको लेनी चाहिए टीचर ओपिनि क्योंकि बच्चे से संपर्क में रहता है तो आसाने से पता लगा लेता है कि कौन सा बच्चा मांसिक रूप से मंदित है तो उसे उसी अकोर्डिंगी अब मतलब बच्चे को पढ़ाना है उसके बाद है व्यक्तिगत विवन बच्चे केस स्टड़ी इसके थूरू भी हम ज सकते हैं अब यह जानते हैं कि इसके रीजन क्या है क्या इसके कोज होते हैं तो पहला कोज है इसका प्रसव पूर कालिक कारण यानि की प्री मेच्चे डिलीवरी हो जाना जब जिस बच्चे की प्री मेच्चे डिलीवरी होती है उसके संबन में भी ऐसा होता है कि उसका जो और कभी कभी क्या हुता है कि मस्तिश में मानसिक मंदिता ही है। आपके होंगे कि जब बच्चे का जो जनल डेवलप्मेंट होता है उसमें कोई विकार उत्पन हो जाते हैं तो तब भी यह वाली बच्चा जो है मांसे ग्रूप से मंदित होता है डेवन पोर्ट ने इसको सेविन केड़गरी में रखा है कि जनल जीवानों में पाए जाने व यहां पर आगातों से समंधित दोश हैंगे शैशव एम बालेवस्था के समय उत्पन दोश अब किर्कने कारण बता हैं इसके जैविकारक अनुवांशिक और सांसित कारण और इसके अन्या कारण भी है दुरगटना है कभी-कभी कोई एकसे एकसिडन हो जाता है जिसमें ब गरीब होने कारण उसके घर में भी समयस्या चलती रहती है जिससे की वह बच्चा जो है प्रॉपर सोच नहीं पाता है और इसका मानसिक विकास रुख जाता है जिससे कारण की बाच्चा मानसिक मंदित हो जाता है उसके बादे एकसे किर्णों का प्रभाव बहुत जादा और लेकी कालेने से भी जो उसकी जो रेज होती है उसका एफक्ट पड़ता है तो इस से भी बच्चा मानसिक विकास मंदित होता है बातमर समंदी कारण की एंवार्मेंटल अज़ पास एसका बातमर ठीक नहीं है कोई दुखत समाचा एकदम मिल जाता है तो हमारे से परभा करना है उसकी education का क्या उद्देश्य होगा तो सबसे पहले है उसके अंदर healthy habits को develop करना है उसके अंदर आत्मिश्वास की भावना को develop करना है उसे बताना है कि ऐस हर काम आप कर सकते हो ऐसा कुछ भी नहीं है जो नहीं कर सकते हो आप धीरे-धीरे सीख सकते हो और द्यानिक होगे कि बच्चे के अंदर confidence develop करना है और उसको ऐसे त्यार करना है कि उसकी जो social needs है, economics needs है वो बच्चा अपने आप कर सके और वो अपने health को develop कर सके और उसमें सुरक्षा की भामना का विकास भी करना है उसके अंदर ऐसी emotions develop करना है कि उसे यह नहीं लगना चाहिए कि जो विक्सित ना हो पाएं हमें उसको ऐसी education देनी है, अब देखते हैं कि बच्चे के में ऐसे बच्चे में कौन कौन सी समस्या होती है, सबसे पहली समस्या होती है उसकी family में adjustment करने की, वो family में adjust नहीं हो पाता है, जो parents होते हैं, parents जो से आशा करते हैं, वो उन आशाओं पर खर वो society में जाता है, तो society में दूसरी बच्चे साथ खेलना पसंद नहीं करते हैं, उसे बात बात पर चड़ाते हैं, उसे अपना friend में बनाते हैं, जिससे कि उसके अंदर social abilities डेवलप नहीं हो पाती है, नेक्स से विद्याले में समायूजन की समस्या, यानि कि school में adjustment की problem होती ह है, जब बच्चा क्लास में जाता है, तो जो class होती है, उस class से उसको उतना benefit नहीं मिलता, जो कि average बच्चों को मिलता है, टीचर्स का वहवार यदि सानुगूती पूर नहीं हैं, तो उसका समायूजन क्लास में नहीं होगा, इसकोल में नहीं होगा, और क्योंकि बच्चे भ आत्मक आई स्थिर्था, इमोशनल अनेस्टेबिलिटी हो जाती है, बच्चे के अंदर जो मांसिक मनित बच्चा होता है, वो घर पर समाज में, स्कूल में उस पर विशेश ध्यान नहीं दिया जाता, जिसके कारण बच्चे के जो समवेग हैं, उनकी ट्रेनिंग नहीं हो पाती है, और इस कारण से बच्चे में अनेक दोशित्पन हो जाते हैं, वो कठीन परिस्थी में भी और उस परिस्थी से भागता है और बात बात पर रोने लग जाता है, जिस कारण की वो उसका समायोजन नहीं हो पाता है, शारिर वे मानसिक विकास की उचित नहीं हो ना, अब बच्चे का ऐसी वस्ता में मानसरी विकास नहीं होता है तो उसका शारी विकास भी नहीं होता है तो इस तरह से ये सारी समस्याई ऐसे बच्चे को फेस करने पड़ती है तो इनके लिए हमें क्या educational प्रोग्राम रखेंगे सबसे पहले होगा सामाजिक प्रेशिक्षन ऐसे बच्चे को सामाजिक प्रेशिक्षन देना है कि उसका सामाजिक वहवार करने की सो टेनिग देनी है कैसे देंगे उसको सामुही कारे करने के लिए देंगे उसे जो भी games हो रहे हैं वो group में games कराए जाएंगे जिससे कि वो उसके अंदर social ability develop होंगी सामाजिक शिश्टाशार की हमें training देनी होगी और जो भी हमारे social event हो रहे हैं culture program हो रहे हैं उसमें उसको participate करने के लिए प्रोसाहित करना है नेक्स है विशिश्ट classes की विवस्था करना उसके लिए arrangement of special classes जो मांसिक मंदिद बच्चे होते हैं वो सामाने कक्षाओं में पूरा लाब नहीं उठा पाते हैं इसलिए ऐसे बच्चों के लिए हमें अलग से special classes को arrange करना चाहिए अब ये लेकिन बहुत कठिन काम है लेकिन हफते में एक या दो class school के दौरा arrange ऐसे बच्चों के लिए जरूर कराई जा सकती है उसके बाद है website prescription यानि कि vocational training जो कि मांसिक मंदिद बच्चे होते हैं ऐसे बच्चों को आर्थिक रूप से independent बनाने के लिए हमें vocational training भी बच्चों को देना बहुत जरूरी है जिससे कि वह अपने livelihood के लिए बाद में जाके काम कर सके और उनको स्वेम की देख भाल का prescription ट्रेनिक ओफ सेल्फ केर उन्हें की ट्रेनिक भी देना बहुत जरूरी है ऐसे बच्चों को सफाई करना अपनी बस्तों की देख भाल करना अपने काम खुद करना अमनारंजन करना इस इन सब की भी ट्रेनिंग देनी है जिससे कि वह बच प्रोग्राम के दौरा इनके जीवन को समार सकते हैं तो इसी के साथ ही आपको यदि ये वीडियो पसंद आती है लाइक कीजिए शेयर कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए जिसे की आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे थेंक यू स को मैंच